Hello friends, welcome to Techgram Academy. आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं स्ट्रिंग्स के बारे में। C# में string किस तरीके से यूज़ की जाती है, क्या क्या उसमें फंक्शनलिटी हम लोग इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। तो पहले हम लोगों ने string के बारे में देखा था कि वो एक डाटा टाइप होती है हमारे C# programming language में। आज उसके बारे में थोड़ा डिटेल में देखेंगे। तो string स्टार्ट करने से पहले जो आपको सबसे पहली बात पता होनी चाहिए वो ये है कि string जो है एक रेफरेंस डाटा टाइप है, यानी इसमें string के किसी भी वेरिएबल में एक्चुअल में जो आपकी मेमोरी होती है जहाँ पे आपका वैल्यू स्टोर्ड है उसका एड्रेस होता है, ना कि कोई वैल्यू खुद। अब string डिफाइन करने के आपके पास दो बेसिक तरीके हैं जो अधिकतर यूज़ किए जाते हैं। उसमें जो एक है वो सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है, बाकी जो दो हैं, दूसरा जो है वो आप बहुत ही कम ही यूज़ करेंगे, बट स्टिल देख तो लेते ही हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो एक तरीका है जो मैंने यहाँ पे string 2 डिफाइन कर दी कि इस तरीके से string को डिफाइन करने का। इसमें सबसे पहले डाटा टाइप आता है आपका string, then after string का नेम मैंने यहाँ पे str2 ले रखा है। उसके बाद इक्वल्स टू असाइनमेंट ऑपरेटर, और उसके बाद डबल कोट्स के अंदर ओपनिंग एंड क्लोजिंग के अंदर आपकी पूरी string यानी सीक्वेंस ऑफ कैरेक्टर जो कि आप स्टोर कराना चाहते हैं। जो इसका दूसरा तरीका है वो ये है कि आप एक एरे ऑफ कैरेक्टर बना लें। ये एरे ऑफ कैरेक्टर मैंने बना लिया है जिसमें मैंने A space S T R string dot, ये एक तरीके से कैरेक्टर्स ले रखे हैं मैंने। उसके बाद मैंने string का कंस्ट्रक्टर कॉल कराया। कंस्ट्रक्टर हम लोगों ने क्लासेस जब सीखी थी तो उसके बारे में कंस्ट्रक्टर के बारे में पढ़ा था, तो हम लोगों ने इसमें string का कंस्ट्रक्टर कॉल कराया और उसमें ये जो हमारा उन्होंने एक एरे बनाया था कैरेक्टर्स का उसको पास कर दिया है। तो ये भी अपने आप में एक ये जो कंस्ट्रक्टर है एक string रिटर्न करेगा जो कि हम लोगों ने str1 में स्टोर करा लिए। और then after मैंने इस दोनों string को राइट कर दिया है। इस प्रोग्राम को मैं कंपाइल ऑलरेडी करा चुका हूँ, तो डायरेक्टली रन कराते हैं। string डेमो के नाम से ये प्रोग्राम है, इसको रन कराते हैं। अब आप देख सकते हैं लिख के आ गया, जो कैरेक्टर ऑफ एरे था आ string डॉट वो भी लिख के आ गया, और जो अनदर string थी वो भी लिख के आ गया। तो दोनों सेम तरीके हैं। जो मैक्सिमम टाइम्स आप यूज़ करेंगे वो दूसरा वाला तरीका होगा, क्योंकि ये वाला तरीका ही अधिकतर प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में वैलिड भी है और 90% ऑफ the times आपको इसी तरीके की ज़रूरत पड़ेगी और किसी की भी ज़रूरत पड़ेगी ही नहीं। तो ये था बेसिक कि किस तरीके से आप string बनाते हैं, किस तरीके से string का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं कि string के बारे में कुछ और चीज़ें। अब ये तो हो गई कि string होती क्या है। तो string एक कैरेक्टर का सीक्वेंस होती है, एक पूरी लाइन कह सकते हैं आप, कुछ भी कह सकते हैं। अब इसके ऊपर कुछ आप ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं। ये आप हम लोगों के जो चीट शीट है C# की, उसमें string ऑपरेशन सेक्शन के अंडर आप ये सारे देख सकते हैं। ये मैंने उसी बुक से लिए जिस बुक से मैं आपका सिलेबस कंप्लीट कर रहा हूँ, C# complete reference है, ये उसी बुक के ही है। तो इसमें ये कुछ बेसिक मेथड हैं जो कि आपको अधिकतर यूज़ करने को मिल भी जाएंगे और आपके काम भी आएंगे। तो सबसे पहला आता है कॉपी। ये जो अंदर ब्रैकेट के अंदर जो string है, इसको जो जिस string पे आपने ये कॉल कराया है उस string में कॉपी करने के काम में आता है। कंपेयर दो string को बाहर जिस आपने string ऑब्जेक्ट पे ये मेथड कॉल कराया है और जो आपने string ऑब्जेक्ट पास किया है दोनों को आपस में कंपेयर करता है। अगर जो string ऑब्जेक्ट अंदर है वो बड़ा होता है तो ये प्लस वैल्यू तो ये नेगेटिव वैल्यू आपको रिटर्न करेगा। अगर वो छोटा होगा तो पॉजिटिव वैल्यू, और अगर दोनों string बराबर होंगी तो ज़ीरो। नेक्स्ट आता है हम लोगों का इंडेक्स ऑफ। इंडेक्स ऑफ क्या करता है, जो जिस string ऑब्जेक्ट पर आपने ये फंक्शन कॉल करा है उस string ऑब्जेक्ट में जो अंदर जो आपने string पास की है, ये पता नहीं मैसेज पॉपअप क्यों हो रहा है, चलिए आगे देखते हैं। जो आपने अंदर string पास की है इस string को जिस string ऑब्जेक्ट पे आपने ये कॉल करा है उसमें ढूंढेगा, और जो सबसे पहली अकरेंस होगी उसकी जो स्टार्टिंग वैल्यू होगी, जो स्टार्टिंग इंडेक्स होगा वो रिटर्न कर देगा। अगर ऐसा नहीं, अगर आपको string इसको नहीं मिलती है अंदर वाली तो ये -1 यानी फेलियर रिटर्न करता है। लास्ट इंडेक्स ऑफ सबसे लास्ट string रिटर्न करता है, सबसे लास्ट string का इंडेक्स रिटर्न करता है जहाँ पे उसको वैल्यू मिलती है। टू लोअर सारे जितने भी आपके अंदर string के कैरेक्टर्स हैं, जैसे कि ये यहाँ पे फंक्शन जैसे दिस है, ओरिजिनल एरे, इस तरीके से जो भी हैं, इन सबको लोअर केस में कर देता है। टू अपर सबको अपर केस में कर देता है। कुछ और भी इसके फंक्शंस हैं जो कि अभी जब हम लोग बड़े प्रोग्राम्स बनाएंगे तो उनमें हम लोग देखते चलेंगे कि कहाँ कहाँ पे फंक्शन होते हैं, मगर ये कुछ बेसिक फंक्शन है जो कि आपको पता होने चाहिए और आप आगे प्रोग्रामिंग में काफ़ी इनका यूज़ भी करेंगे। अब आते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट टॉपिक पे, array of strings. तो जैसे कि अभी तक हम लोगों ने इंट का एरे बनाया, फ्लोट का एरे बनाया, डबल का एरे बनाया, उसी तरीके से हम लोग string के भी एरे बना सकते हैं। सेम तरीका है बिल्कुल, string उसके बाद एरे दिखाने के लिए मल्टी डायमेंशनल तो नहीं बनाया है, यहाँ पे सिंगल डायमेंशन बनाया है, इसलिए सिंगल डायमेंशन एरे दिखाने के लिए स्क्वायर ब्रैकेट्स, उसके बाद string जो भी आप एरे का नाम रखना चाहते हैं वो, फिर opening and closing curly braces और उसके अंदर कॉमा लगा लगा के आपके जो भी string एलिमेंट्स हैं वो। तो यहाँ पे मैंने उस पर सबसे पहले उसी तरीके से string और अंदर आई यानी इंडेक्स के तौर पे उस string को जो भी हमारी इंडेक्स पे string है उसको गेट करा है और उसको राइट फंक्शन के थ्रू प्रिंट कराया है। उसके बाद में फिर मैं थोड़ी सी ऑल्टरेशन की है। ये जो एरे है इसके जो 1 वैल्यू है यानी इज़ की जगह मैंने कर दिया है वॉज, और जो 3 वैल्यू है, 3 का मतलब 0 1 2 एंड 3 यानी टेस्ट की जगह मैंने कर दिया है टेस्ट 2, और उसके बाद ये मॉडिफाई string फिर से एक बार प्रिंट कराइए। तो इस प्रोग्राम को मैं सेव करता हूँ। सबसे पहले इस प्रोग्राम को कंपाइल कराते हैं। string array के नाम से ये प्रोग्राम है, string string array के नाम से ही है ये, .cs। इसको थोड़ी सी गड़बड़ हो रही है टाइपिंग में, string.cs। यहाँ पे कुछ अच्छा, ये जो है मैंने यहीं पे गलत डाला है, इसी वजह से सारी गड़बड़ हो रही है। string.cs। अब इसको मैंने कंपाइल कराया, इसमें कुछ एरर जो आ रही थी उसको मैंने रेक्टिफाई कर लिया। इसको मैं कंपाइल करा चुका हूँ, अब इसको डायरेक्टली रन कराते हैं। string array के नाम से फाइल है, तो आप देख सकते हैं ओरिजिनल string जो हम लोगों की थी, this is a test लिख के आ गया, और array of string this was a test 2 ये भी लिख करके आ गया। अब array of string और string में एक जो बेसिक डिफरेंस है वो समझ लीजिए। सबसे पहली बात, string इम्यूटेबल होती है, यानी अगर मैंने एक string ऑब्जेक्ट बना रखा है, जैसे ये दिस है, तो मैं दिस में अगर मैं चाहूँ कि THIS की जगह THES हो जाए या दिस की जगह दीज हो जाए, तो मैं इसी string को नहीं बदल सकता, मेरे को इसमें नई वैल्यू डिफाइन करनी पड़ेगी। यानी आप string के हर एक किसी भी अलग से कैरेक्टर को उठा करके उसको चेंज नहीं कर सकते। जब भी आप कोई भी चेंज करते हैं किसी भी string में, तो वो अपने आप में एक नई string रिटर्न कर देता है। और जैसा कि यहाँ पे मैंने करा है, इन जो वैल्यूज़ हैं इनको मैंने नई string ही, पूरा एक string ऑब्जेक्ट जो है नया असाइन करा है, ना कि इज़ में चेंज करा है। इज़ में मैं कोई भी चेंज नहीं कर सकता, मैंने इसको एक नया ऑब्जेक्ट ही असाइन कर दिया है। और सेम मैंने थर्ड वाले एलिमेंट के साथ भी, फोर्थ यानी फोर्थ वाले एलिमेंट के साथ भी, और थर्ड इंडेक्स पे है उसके साथ भी मैंने सेम चीज़ की है। तो string इम्यूटेबल होती है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। अगर आप एरे बनाते हैं जिस तरीके से यहाँ पे मैंने बनाया, तो आप इसके हर एक एलिमेंट को चेंज कर सकते हैं। मगर अगर फॉर एग्जांपल अगर ये मैं कॉपी करके पेस्ट कर दूँ और इसको एरे ना बनाऊँ, ये सारी चीज़ें मैं हटा दूँ, अब ये एक string का ऑब्जेक्ट बन गया है। तो अगर अब मैं चाहूँ कि मैं इसकी दिस इसमें इसकी जगह वॉच कर दूँ या टेस्ट की जगह टेस्ट टू कर दूँ, तो वो नहीं कर सकता, मेरे को पूरी लाइन ही दोबारा से डिफाइन करनी पड़ेगी। तो इस एक दो चीज़ों का आपको ध्यान रखना पड़ेगा string से साथ में काम करते हुए कि string इम्यूटेबल होती है। स्टार्टिंग में लगेगा कि यार ये तो दिक्कत का काम है, लेकिन एक्चुअल में दिक्कत का काम नहीं है, ये आपके लिए बहुत अच्छी चीज़ है कि string इम्यूटेबल होती है। आगे जा कर के आपको ये काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा, क्योंकि जब भी अगर आपको string में कोई चेंज करना है तो आप डायरेक्टली नया ऑब्जेक्ट बनाएंगे, ना कि पुरानी string में कोई गड़बड़ हो जाए इसके बजाय। इस फाइल को मैं क्लोज कर देता हूँ। नेक्स्ट जो हम लोगों ने प्रोग्राम देख रहे हैं वो है एक foreach loop है, जो कि मैंने string में ही चलाया है, string array के थ्रू string में चलाया है। एंड आफ्टर that मैंने एक switch case ले रखा है अंदर फॉर ईच के, और हर एक string जो ये string एरे में से जो भी मेरे को string मिलती है, foreach loop मैंने अपनी लास्ट क्लास में आपको डिफाइन किया था, तो उसके अंदर जो भी एक string हम लोग को मिल रही है उसको केस के थ्रू मैंने चेक कराया है। और अगर जो भी केस है, मान लीजिए 1 है तो 1 प्रिंट हो गया, 2 है तो 2 प्रिंट हो गया, 3 है तो 3 प्रिंट हो गया, इस तरीके से मैंने उसको प्रिंट कराया है। यहाँ पे मेरी जो string मैंने ले रखी है, string जो एरे ले रखा है वो है 1 2 3 2 1। इसका मतलब सबसे पहले 1 प्रिंट होगा, फिर 2, फिर 3 और फिर then again 2 and then again 1। इस प्रोग्राम को मैं कंपाइल करा देता हूँ CSC, इसका नाम है string switch.cs। जब मैं इस फाइल को कंपाइल कराता हूँ, string switch.cs compile हो चुकी है, इसको डायरेक्टली रन कराते हैं। अब आप देख सकते हैं आपकी string प्रिंट हो गई 1 2 3 2 1। तो असल में हुआ क्या, जो ये foreach loop था इसने एक string के ऊपर, ये जो हम लोगों का array of strings है इसके ऊपर foreach loop हम लोगों ने चलाया। सबसे पहले पहली string गेट करी यानी 1, अंदर switch case में गए 1 प्रिंट हो गया, फिर 2 switch case में गए, 2 वाला केस जो है वो एग्जीक्यूट हुआ और 2 प्रिंट हो गया। Then after ऐसे ही 3 के साथ, फिर अगेन 2 के साथ, then after 1 के साथ। तो ये तरीका था कि हम लोगों ने किस तरीके से अपने स्ट्रिंग्स को यूज़ करा प्रोग्राम में। अभी ये बहुत ज़्यादा बेसिक तरीके हैं, बहुत ज़्यादा बेसिक चीज़ें बताई हैं इसमें मैंने कि string किस तरीके से आप डिफ़ाइन करेंगे, किस तरीके से यूज़ करेंगे। आगे आने वाले जो बड़े प्रोग्राम्स हैं उनमें हम लोग स्ट्रिंग्स पे ही पूरे पूरे प्रोग्राम, string बेस्ड पूरे पूरे प्रोग्राम बनाएंगे, क्योंकि हम लोग जो बात बोलते हैं या प्रोग्राम में कोई भी चीज़ यूज़ करते हैं तो वो एक तरीके से आप कह सकते हैं कि पूरा सेंटेंस होता है, ना कि हम लोग 1 2 या 3 कोई इंटीजर वैल्यू नहीं बोलेंगे, कोई डेसिमल वैल्यू नहीं बोलेंगे, हम लोग एक पूरा सेंटेंस बोलेंगे। तो बोलेंगे या फिर मतलब और किसी भी तरीके से इनपुट देंगे। तो प्रोग्राम का काम होता है कि उसको अपने हिसाब से एग्जीक्यूट करे, चीज़ें निकाले। तो और जो आपकी एक तरीके से कह सकते हैं AI, artificial intelligence, उसमें स्ट्रिंग्स का बहुत बड़ा रोल है। आगे जा कर के हम लोग स्ट्रिंग्स पे एक string बेस्ड बड़े बड़े प्रोग्राम्स बनाएंगे। तो आज के लिए स्ट्रिंग्स में अभी इतना ही। नेक्स्ट हम लोग आगे मेथड और क्लासेस के बारे में कुछ और चीज़ें पढ़ेंगे, किस तरीके से क्या क्या बेस्ट प्रोग्रामिंग प्रैक्टिसेस हैं, क्लास को डिफाइन करने की, मेथड को डिफाइन, इन सब चीज़ों के बारे में भी देखेंगे। तो thank you and stay tuned.